आजकल उद्धव ठाकरे की हालत बिन पैंदी के लोटे की तरह हो गई है। कभी सोनिया राहुल के यहाँ तो कभी शरद पवार के मत्था टेक रहे हैं कि मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार घोषित कर दिया जाए, पर हर दरवाजे से दुत्कार मिल रही है। लाख कोशिशों के बाद भी गठबंधन में कोई नहीं कह रहा कि उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री होंगे। ना खुदा ही मिला, ना बिसाले सनम। महाराष्ट्र में विधानसभा का चुनाव सिर पर है, लेकिन अभी तक ना तो महाराष्ट्र विकास अघाड़ी और ना ही महायुति गठबंधन में सीट शेयरिंग फाइनल हुआ है। सीटों के समझौते के लिए दोनों ही गठबंधन में कई दौर की मीटिंग भी हो चुकी है, लेकिन अब तक फाइनल बात नहीं बन पाई है। महाराष्ट्र में विधानसभा की कुल दो सौ अठासी सीटें हैं, जहां पर अक्टूबर नवंबर में चुनाव कराए जा सकते हैं। राज्य में सरकार बनाने को लेकर महाविकास अघाड़ी और महायुति गठबंधन के बीच सीधा मुकाबला है। महायुति मतलब BJP और उसके सहयोगियों के बीच का गठबंधन। इस गठबंधन में अजीत पवार की एनसीपी, एकनाथ शिंदे की शिवसेना और रामदास अठावले की आरपीआई शामिल है। इन दलों के बीच लंबे वक्त से सीट शेयरिंग को लेकर लगातार चर्चा चल रही थी। कहा जा रहा है कि महायुति में सीट शेयरिंग को लेकर मोटे तौर पर समझौता हो गया है। 24 सितंबर को अमित शाह के महाराष्ट्र दौरे के दौरान इस पर फाइनल मोहर लग सकती है। एनडीए में सीट शेयरिंग को लेकर अब तक जो इनपुट सामने आए, उसके मुताबिक BJP बड़े भाई की भूमिका में होगी। BJP कम से कम 140 सीटों पर चुनाव लड़ सकती है। एनसीपी के अजीत गुट को 60 के आसपास सीटें दी जा सकती है। और इसी तरह अगर शिवसेना की भी बात करें तो शिवसेना शिंदे 80 सीटों पर चुनाव लड़ सकती है। आरपीआई और अन्य छोटी पार्टियों के लिए कुछ सीटें छोड़ने की राजनीति है। महाविकास अघाड़ी मतलब कांग्रेस और उसके सहयोगियों का गठबंधन। महाविकास अघाड़ी में वर्तमान में कांग्रेस के साथ साथ शरद पवार की एनसीपी और उद्धव ठाकरे की शिवसेना शामिल है। तीनों ही दल लोकसभा में साथ मिलकर चुनाव लड़ चुकी है। कांग्रेस महाविकास अघाड़ी में सबसे बड़ी पार्टी बनने की जद्दोजहद में जुटी हुई है। पार्टी इसके लिए लोकसभा के आंकड़ों को आधार बना रही है। तो वहीं शिवसेना का कहना है कि राज्य में उद्धव ठाकरे चेहरा है और इसीलिए शिवसेना को दरकिनार नहीं किया जा सकता है। महाविकास अघाड़ी में विदर्भ और मुंबई की सीटों पर सबसे ज्यादा पेच है। मुंबई ठाकरे का गढ़ माना जाता है और यहाँ की करीब 36 सीटों में से करीब 20 सीटों पर कांग्रेस दावा कर रही है। और इसी तरह विदर्भ में कांग्रेस की परंपरागत सीटों पर शिवसेना यानी कि ठाकरे भी दावा ठोक रही है। शिवसेना की मांग है कि उद्धव ठाकरे को चेहरा घोषित किया जाए। शिवसेना का तर्क है कि 2019 में उद्धव के चेहरे पर ही महाविकास अघाड़ी का गठन हुआ था और महाविकास अघाड़ी को जो वोट मिला है वो उद्धव की सिंपैथी से ही मिला है। दूसरी तरफ कांग्रेस और शरद पवार की पार्टी चुनाव के बाद मुख्यमंत्री को लेकर फैसला करने की बात कह रही है और इन दोनों ही दलों का कहना है कि सीट के हिसाब से यह फैसला होगा। सीट शेयरिंग का पेच इस वजह से भी फंसा हुआ है। इस पूरी रिपोर्ट को लेकर के आपकी क्या कुछ राय है हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। तब तक के लिए देखते रहिए live tv news.